Hello friends, welcome to my channel Aasma Ki Recipe. Friends, आज मैं लेकर आई हूँ बहुत ही टेस्टी और बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस kheer की रेसिपी। फ्रेंड्स, आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ रेसिपी को लाइक करना और चैनल पे पहली बार आए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। तो चलिए ये kheer बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ पे देखिए मैंने एक कप चावल ले लिए हैं। चावल आप मोटे पतले कैसे भी ले सकते हो। तो ये चावल मैंने एक घंटे के लिए भिगो के रख दिए थे, तो अभी अच्छे से काफ़ी फूल चुके हैं। इसके साथ में हमने ले लिए हैं यहाँ पे ड्राई फ्रूट्स। तो यहाँ पे कुछ बादाम, थोड़े पिस्ते, कुछ अखरोट। तो यहाँ पे मैंने ड्राई फ्रूट्स ले लिए हैं। ड्राई फ्रूट्स आप अपनी पसंद से कुछ भी ले सकते हो। इसके साथ में मैंने ले लिया यहाँ पे एक कटोरी चीनी। तो ये चीनी का यूज़ करूँगी मैं। साथ में ले लिया हमने यहाँ पे दो लीटर दूध। दूध आप कम भी ले सकते हो, एक लीटर की बना सकते हो या जितना भी आपके पास अवेलेबल है। तो चलिए यहाँ पे साथ में मैंने ले लिए तीन चार हरी इलायची। तो इसका मैं पाउडर बना लूँगी। तो अभी सबसे पहले यहाँ पे हमने एक कढ़ाई रख दी है गैस के ऊपर। तो इसमें मैं दूध डाल दूँगी यहाँ पे और दूध में हम एक उबाल आने का वेट करेंगे। तो यहाँ पे देखिए दूध में उबाल आने लगा है। तो यहाँ पे हम इसको यहाँ पे कंटिन्यू चलाना शुरू करेंगे क्योंकि यहाँ पे दूध नीचे लग जाता है पतीले में। तो यहाँ पे kheer बनाने के लिए हमें भारी तले की कढ़ाई लेनी है। कढ़ाई या कुछ भी भगोना आप जो भी ले रहे हो, भारी तली होनी चाहिए उसकी। तो यहाँ पे दूध में उबाल आ चुका है। अभी मैं इसने इसमें चावल डाल दिए हैं और साथ में यहाँ पे इलायची भी डाल दिए। तो अभी इसको मिक्स कर लेंगे और हम इसको लगातार यहाँ पे चलाते रहेंगे। थोड़ी थोड़ी देर के बाद में इसको लगातार चलाना है हमें। यहाँ पे kheer को कंटिन्यू चलाना बहुत ज़रूरी होता है क्योंकि kheer अगर नीचे जल जाती है तो उसका टेस्ट बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता है। तो यहाँ पे हमें इसी चीज़ का ध्यान रखना है कि नीचे ना जलने पाए। तो यहाँ पे मैं थोड़ी थोड़ी देर के बाद में इसको चला रही हूँ। तो अभी आप देख सकते हो यहाँ पे kheer हमारी गाढ़ी होने लगी है। तो अभी मैं इसमें यहाँ पे डाल दूँगी चीनी। तो चीनी डालने के बाद भी यहाँ पे ये एक बार फिर से दोबारा से पतली हो जाएगी kheer यहाँ पे। और साथ में डाल दूँगी ड्राई फ्रूट्स। तो यहाँ पे मैंने सारे ड्राई फ्रूट्स डाल दिए हैं। अभी एक बार इसको फिर से चलाते हैं हम। तो चीनी जैसे जैसे इसमें मेल्ट होगी एक बार फिर से ये पतली हो जाएगी। तो अभी हमें इसको और छः सात मिनट के लिए पकाना है। तो फ्रेंड्स, जब तक हमारी kheer अच्छे से बनके तैयार हो रही है, प्लीज़ मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करती हूँ, अगर आपको रेसिपी अच्छी लग रही है तो प्लीज़ रेसिपी को लाइक कीजिए और चैनल पे भी पहली बार आए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए। तो जब तक kheer हमारी यहाँ पे बन रही है, हमें क्या करना है, एक कटोरी में मैं यहाँ पे दूध ले लूँगी, ये ठंडा दूध है। और अभी इसमें हम तीन चम्मच यहाँ पे मैं कस्टर्ड डाल दूँगी। अगर आप इसको ठंडे दूध में नहीं मिक्स करना चाहते तो आप इसको पानी में भी मिक्स कर सकते हो।
तो अभी अच्छे से इसको मिक्स करके और हम दूध में डाल देंगे। तो फ्रेंड्स, ये कस्टर्ड पाउडर की खीर बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है, एक बार इसे ज़रूर बनाइए। तो यहाँ पे अभी हम इसमें मिक्स कर देंगे। एक बार इसे मैं फिर से चला लूँगी क्योंकि कस्टर्ड नीचे जम जाता है। तो इसको एक हाथ से डालेंगे और दूसरा हाथ से चम्मच से हम चलाते रहेंगे क्योंकि ये तली में बहुत जल्दी जमने लगता है कस्टर्ड पाउडर। तो फ्रेंड्स, ये देखिए, एक बार इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं और दो मिनट के लिए इसको हम और पका लेते हैं कस्टर्ड पाउडर डाल के, क्योंकि कस्टर्ड पाउडर डालने से ये बहुत जल्दी गाढ़ी होने लगती है और इसका टेस्ट बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त होता है। तो एक बार ये कस्टर्ड पाउडर की खीर ज़रूर बना कर देखिए, बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। तो आप देख सकते हो कितनी बढ़िया से यहाँ पे खीर का टेक्सचर है। फ्रेंड्स, इसको देखने से ही पता चल रहा है कि कितनी रबड़ीदार खीर बनके तैयार हो रही है। ये देखिए। तो बस अभी मैं यहाँ पे गैस का फ्लेम ऑफ कर दूंगी। तो ये देखिए, एक बार फिर से मैं इसको मिक्स कर लेती हूँ। तो बस इसको अच्छे से हमने मिक्स कर लिया है और चलिए अभी इसको हम सर्व कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स, आप इस खीर को किसी भी फंक्शन पे, किसी भी फेस्टिवल में या कभी भी आपका कुछ खाने का, मीठा खाने का मन करे तो आप इस खीर को, कस्टर्ड वाली खीर को बना के तैयार कर सकते हो। बहुत ज़्यादा टेस्टी खीर बन के तैयार होती है। तो थोड़ी सी इसके ऊपर से डेकोरेशन कर देते हैं। थोड़ा सा हम इसके ऊपर पिस्ता, बादाम डाल देंगे। कुछ भी आप अपनी पसंद से इसके ऊपर ड्राई फ्रूट्स डाल दीजिए। तो ये देखिए फ्रेंड्स, एक बार मैं आपको फिर से मिक्स करके दिखाती हूँ कितनी बढ़िया सी यहाँ पे रबड़ीदार खीर बन के तैयार हुई है। फ्रेंड्स, अगर आपको रेसिपी थोड़ी सी भी अच्छी लगी है तो प्लीज़ रेसिपी को लाइक करें और चैनल पे पहली बार आए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, फैमिली और फ्रेंड्स के साथ में शेयर करें और बेल आइकन का बटन भी दबा दें जिससे मेरी वीडियो के आने वाली नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके।